नमस्कार दोस्तों, हमारी यूट्यूब चैनल हेल्थी टिप्स में आपका स्वागत है गोरा और सुन्दर दिखने के लिए मार्किट में बहुत सारे प्रोडक्ट मिल जाते हैं लेकिन वो कैमिकल से भरे होते हैं और कुछ लोग खुद को सुन्दर दिखाने के लिए मेकप का यूज करते हैं मेकप सिर्फ कुछ घंटों के लिए ही फेस पर ठीक लगता है फिर ये अपना बैरिफेक्ट दिखाना शुरू कर देता है दोस्तों क्यों न हम अपने चेरे को प्राकतिक रूप से सुन्दर और गोरा बनाए आज मैं आपको कॉफी से बने एक ऐसे फेस पैक के बारे में बताऊंगी जिससे आपकी सुन्दरता में चारचाल लग जाएंगे और आप गोरी और ग्लोइंग स्किन पासकते हैं और मैं आपको इस वीडियो के अंत में एक ऐसी टिप बताऊंगी जिसके करने से इसका असर दुगना हो जाएगा तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं किनकिन इंग्रीडिंस की जरूरत होगी सबसे पहले है कॉफी पाउडर कॉफी पाउडर हमारे सकीन के लिए बहुत ही यूस्फुल होता है इसमें बहुत सारे एंटी आक्सिडेन होते हैं जो कि हमारे सकीन से पिगमेंटेशन गडाग धबो को दूर करके हमारी स्किन को साफ सुत्री और गुरी बनाता है चावल का आटा चावल के आटे में स्किन बायोटिक प्रॉपर्टीज होती है लेमन जूस लेमन में लेटिक एसिड होता है जो हमारी स्किन को फेर बनाता है हानी हनी हमारी स्किन को अंदर से मॉस्टराइज करता है तो चलिए अब जानते हैं इसको बनाने की विधी अब आप एक बाउल में आदा चमच कॉफी को ले और एक चमच चावल के आटे को डाले और एक चमच नीमबू के जूस को ले और फिर एक चमच हनी को लेकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए दूस्तो अगर आपकी स्किन ओयली है तो आप इसमें से हनी को स्किप कर सकते हैं और अगर आपकी स्किन ड्राइ है तो आप इसमें से लेमन जूस को स्किप कर सकते हैं और अगर आपकी स्किन नॉर्मल है तो आप दोनों का ही प्रयोग कर सकते हैं जब ये face pack तयार हो जाए तो आप इसे अपने चैरे पर लगा कर दो मिनिट तिक के लिए circular motion में मसाज करें और फिर अपने चैरे पर ऐसे ही लगा रहने दें और जब ये सूख जाए तो आप इसे नॉर्मल पाने से धोलीजिए दोस्तो आप इसे daily use कीजिए और देखिए देखते ही देखते आप कितने गोरे और सुन्दर हो जाएंगे अब मैं आपको बताने वारी हूँ इस नुस्के को और भी ज़्यादा effective बनाने का तरीका गोरी और चमकदार तुचा इसी के साथ ही दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तो रिष्टेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथ ही साथ बैल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नॉटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके धन्यवा दोस्तो